Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों ये आज का वीडियो है physical fitness and health education, जिसके अंतर्गत आप health related physical fitness, motor skill related physical fitness जैसे muscular strength, endurance, flexibility, coordination, cardio respiratory endurance, strength, speed, endurance, flexibility, coordination आदि से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे एंड डिजीज एंड न्यूट्रिशन आदि से। ये टॉपिक आपके फिजिकल एजुकेशन किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हंड्रेड परसेंट इससे आते ही आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कठिन लेवल पर क्वेश्चंस होगा। हम ये देखते हैं कि अगर इजी क्वेश्चंस हम हल कराते हैं तो आप वीडियो को पूरा देखते हैं, अगर कठिन स्तर का होता है तो आप आधे पे छोड़ के चले जाते हैं। यहाँ सब कुछ पता चल जाता है। तो दोस्तों ऐसा करेंगे तो आपका एग्जाम कैसे निकलेगा? यदि कठिन स्तर का अगर क्वेश्चंस आप देखेंगे तो आधे पे छोड़ देंगे। पूरा देखिए, पूरा समझिए, तभी तो धैर्य बना के रखेंगे, कंसिस्टेंसी बनाएंगे, रेगुलर बेसिस पे समझेंगे, रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस करेंगे, तभी तो सफलता मिलेगी। तो दोस्तों आपका बीपीएससी एग्जाम जो है दो हज़ार तेईस टीजीटी सेकेंड फेज का जल्द से जल्द होगा, जैसा कि नवंबर के फर्स्ट सप्ताह में इसका नोटिफिकेशन जारी होगा एंड दिसंबर में इसका एग्जाम होगा। तो आपके पास टाइम नहीं है और मैं एक एक सभी चैप्टर का एक एक टॉपिक को एमसीक्यू के माध्यम से एक्सप्लेन करते हुए आपको रोज प्रैक्टिस करा रही हूँ। ऐसा कोई भी यूट्यूब चैनल आपको करा नहीं रहा है, फिर भी आप लोग इजी के चक्कर में पड़ते हैं। जो कराया जा रहा है उसको पूरा देखिए और यहाँ से बाहर कोई क्वेश्चंस नहीं आएगा। आएगा तो सिलेबस के अंदर ही ना, टॉपिक के अंदर ही, बाहर से कहाँ से आ जाएगा। इसलिए अपने आप पे विश्वास रखिए। और ये जो वीडियो है सभी केवल बीपीएससी टीजीटी दो हज़ार तेईस के लिए ही नहीं है, अपितु all physical education competition exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थ्योरी सेशन भी आप पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइए और सभी टॉपिक के थ्योरी सेशन दिया हुआ है, वहां डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर रचना का एक महत्वपूर्ण घटक है। शरीर रचना एक महत्वपूर्ण घटक है, यानी body composition and important component. तो बॉडी body composition किसका इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है? हेल्थ रिलेटेड कैपेसिटी। किसका है? Health related capacity. यहां पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आता है body composition, यानी शरीर रचना, यानी स्वास्थ्य संबंधी क्षमता का। और आप जानना चाहेंगे कि स्वास्थ्य संबंधी क्षमता के कारकों में और कौन है?
तो जैसे कि फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बांटा गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. Health related physical fitness में muscular strength, muscular endurance, coordination, sorry दोस्तों यहाँ पे हेल्थ रिलेटेड में पांच घटक आते हैं, muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition. And motor skill related में आते हैं strength, speed, endurance, flexibility, coordination. तो ये पांचों घटक याद रखिएगा हेल्थ रिलेटेड में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैसे कि हमारा स्वास्थ्य जो है, फिटनेस जो है, शरीर की संरचना का एक महत्वपूर्ण घटक होता है। जैसे कि इसकी परिभाषा में कहा भी गया है दोस्तों कि फिजिकल फिटनेस की परिभाषा में फिजिकल फिटनेस होता क्या है, यानी जो कोई भी व्यक्ति कार्य को किसी भी वातावरण में बिना रुके आसानी से थकान के साथ करता है उसी को फिजिकल फिटनेस करते हैं। यानी daily routine work without any fatigue, बिना थकान के दैनिक कार्य करने की क्षमता, यानी कि दैनिक कार्य करने के बाद भी आपके पास अतिरिक्त ऊर्जा बना रहे, कोई अचानक विपत्ति आ जाए आ जाए अचानक से कोई कार्य करना पड़े तो भी आपके पास ऊर्जा रहे, उसी को कहते हैं फिटनेस। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, बस मेरे साथ बने रहिए और एक एक क्वेश्चन लास्ट तक पूरा देखिएगा, एक क्वेश्चन भी मत छोड़िएगा क्योंकि सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यही सब क्वेश्चन आएंगे, बाहर से नहीं आएंगे, ठीक है। निम्न में से कौन सा स्वास्थ्य से संबंधित फिटनेस का घटक है, अब बताइए आप। Which of the following is a component of health related fitness? इसमें से कौन health related physical fitness component है? तो हेल्थ रिलेटेड में कौन आते हैं दोस्तों? ये आपका आपको देखना है कौन है हेल्थ रिलेटेड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रतिक्रिया क्षमता यानी कि रिएक्शन कैपेसिटी, एजिलिटी यानी चपलता, speed यानी कि गति। ये तीनों के तीनों motor skill related physical fitness related हैं। ये तीनों तो होंगे नहीं। कौन सा ऑप्शन राइट होगा? ऑप्शन नंबर डी, पेशीय सहन शक्ति यानी मस्कुलर endurance. मस्कुलर endurance होता क्या है? पेशी या इसकी समूह की वह क्षमता जो किसी प्रतिरोध के विरुद्ध या उसके ऊपर से कार्य करती है, जैसे दीवार को धक्का मारना, डंबल्स उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखना, ये मस्कुलर strength है। यहाँ पे क्या पूछा है? मस्कुलर endurance. मस्कुलर endurance होता है पेशी व पेशी समूह की वह क्षमता जो किसी क्रिया या अभ्यास को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी करने में सहायक हो, जैसे cross country and pull ups, sit ups. जैसे कि दोस्तों endurance शब्द जहां आएगा वहां थकान शब्द जरूर रहेगा, फटीग शब्द जरूर रहेगा, याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक तंदुरुस्ती की योग्यता है, have the ability to be physically fit, यानी फिजिकल फिटनेस की योग्यता एबिलिटी क्या होना चाहिए, किसको हम कहेंगे कि वो फिजिकल रूप से फिट है। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट है daily routine work, doing daily work, यानी दैनिक कार्य करना। दैनिक कार्य करना ही आपका होता है फिजिकल फिटनेस, यानी कि दैनिक कार्य करना यानी शारीरिक तंदुरुस्ती की योग्यता है, फिजिकल फिटनेस की एक एबिलिटी है, क्षमता है। निक्सन ने कहा है दोस्तों, ये परिभाषा पूछा भी जाता है, निक्सन की परिभाषा। निक्सन कहे हैं कि शारीरिक फिटनेस यानी कि फिजिकल फिटनेस है व्यक्ति को अवयव क्षमता से संबंध है, हमारे शरीर के विभिन्न अंगों से संबंध है, जिसमें हम अपने रोजाना यानी डेली रूटीन के वर्क के सामान्य कार्य के कार्य जो डेली का कार्य है बिना थके या थकान के साथ संपन्न करते हैं और फिर भी अचानक आने वाली किसी भी विपत्ति या आपत्ति स्थिति से निपटने के लिए पर्याप्त बल और ऊर्जा सुरक्षित रखते हैं, उसी को कहते हैं फिजिकल फिटनेस। जहां भी फिजिकल फिटनेस की योग्यता की बात है तो डेली रूटीन वर्क यानी दैनिक कार्य क्षमता आपका राइट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों से संबंधित उत्तम गतिविधियां करने के लिए शरीर के विभिन्न अवयवों का सामंजस्य बनाने की योग्यता को कहते हैं। दोस्तों ये coordination एबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। What is the ability to coordinate different parts of the body to perform better activities related to sports called. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे शरीर के जो अंग है उनमें सामंजस्य स्थापित कर रहा है, इसका मतलब कि युग्मन कर रहा है, क्यूपलिंग कर रहा है। यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका option number D, coupling ability यानी युग्मन युक्ता, जोड़ रहा है सभी अंगों को एक साथ जोड़ के प्रयोग कर रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे क्यूपलिंग एबिलिटी यानी कि युग्मन योग्यता, सामंजस्य बैठाना सभी अंगों का। जैसे कि यहाँ पे कह सकते हैं कि खेलों से संबंधित उत्तम गतिविधियां करने के लिए शरीर के विभिन्न अंगों का सामंजस्य बनाने की योग्यता को युग्मन एकता या क्यूपलिंग योग्यता कहते हैं। जैसे फुटबॉल में गेंद को नियंत्रण लाने के लिए आपका दिमाग, आपका पैर, हाथ को एक साथ समन्वित करना ही आपका युग्मन योग्यता होता है। जैसे कि दोस्तों ये coordination एबिलिटी से संबंधित क्वेश्चंस हैं। जैसे कि coordination एबिलिटी जो है हमारे केंद्रीय स्नायु संस्थान यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम की क्रिया पर आधारित होता है, जिसे सात प्रकार का होता है। जैसे कि मैंने फिजिकल फिटनेस वाले वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है कि ये सात प्रकार के होते हैं। जैसे कि एडाप्टेशन एडाप्टेशन एबिलिटी, इसका मैं ट्रिक बताई थी, A B C D R R O याद कर लीजिए। ए से एडाप्टेशन एबिलिटी यानी अनुकूलन योग्यता, बी से बैलेंस एबिलिटी यानी संतुलन योग्यता, सी से क्यूपलिंग एबिलिटी यानी युग्मन योग्यता, डी से डिफरेंशिएशन एबिलिटी यानी पृथक्करण की योग्यता, आर से रिदमिक एबिलिटी यानी तालमेल की योग्यता, फिर आर से रिएक्शन एबिलिटी यानी प्रतिक्रिया योग्यता, डी से डिफरेंशिएशन ओ, ओ से आपका होगा और ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी निर्धारण योग्यता। ये सात प्रकार के होती हैं। इन सातों के बारे में हम डिटेल में यहाँ पे नहीं बता सकते। इन सातों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो कोऑर्डिनेशन स्पोर्ट ट्रेनिंग वाले प्लेलिस्ट में जाइए और coordination वाले वीडियो को देखिए, वहां पे सभी डिटेल में बताया गया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शारीरिक एवं बौद्धिक प्रदर्शन करने को निम्न में से कौन सा तत्परता के विभिन्न स्तर को दर्शाता है? Which of the following represents different level of readiness to perform physically and intelligently? तो दोस्तों यहाँ पे बौद्धिक शारीरिक और बौद्धिक प्रदर्शन को निम्न में से कौन सा तत्परता के विभिन्न स्तरों को दर्शाता है? तो वो होता है आपका जागृति, अवेयरनेस। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे होगा जागृति यानी कि अवेयरनेस। आप हमेशा जागृति अवस्था में रहेंगे, अवेकिंग रहेंगे, तभी आपके शारीरिक और बौद्धिक प्रदर्शन आपका अच्छा होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन तकनीक संबंधित है। Proprioceptive neuromuscular facilitation technique is related to, किससे रिलेटेड है दोस्तों? मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बताई हूं। ये flexibility से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? flexibility से रिलेटेड है। प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन किससे रिलेटेड है? flexibility से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा, लचीलापन यानी flexibility. यानी कि flexibility लचीलापन को डेवलप करने की विधि है स्टैटिक मेथड, बैलेंस मेथड यानी कि ballistic, static, dynamic and P N F method. इसको प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन को पी एन एफ मेथड भी कहते हैं। और यह सहनशीलता विकसित करने की बेस्ट मेथड है। यह लचकता बढ़ाने की सर्वोत्तम विधि है। अधिकतम लचकता आपका एक सौ अस्सी डिग्री तक होती है। यानी प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन जो है उच्च स्तर की खिलाड़ी द्वारा लचीलापन हासिल करने में होता है, जिसमें अधिकतम पेशी शिथिलन हासिल करने में एक प्रयास से इसे खींचने से पहले पेशी संकुचन का प्रयोग शामिल होता है, ताकि पेशी को अधिक से अधिक स्थिति शिथिल किया जा सके। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, S W O T सोट का अभिप्राय क्या होता है? What is the meaning of S W O T? तो दोस्तों इसका मतलब होता है, मीन्स होता है ऑप्शन नंबर सी, शक्ति, कमजोरी, सुअवसर और संकट। Strength, weakness, opportunity and क्रिसिट। दोस्तों जैसा कि सोट जो है एस डब्ल्यू ओ टी विश्लेषण एक प्रमुख प्रकल्प या एक व्यवसायिक उद्यम में शामिल शक्तियों, कमजोरियों, अवसरों और खतरों के मूल्यांकन के लिए इस्तेमाल किया गया एक सामरिक योजना क्रम है। इसे कभी कभी स्थितिजन्य मूल्यांकन या स्थितिजन्य विश्लेषण भी कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्फोटक शक्ति का संबंध है। Explosive power is related to. तो विस्फोटक शक्ति का संबंध किससे है? जैसे कि हमारा शक्ति जो है तीन प्रकार की होती है। डायनेमिक शक्ति जैसे कि मैक्सिमम strength यानी कि अधिकतम शक्ति, दूसरा हो गया विस्फोटक शक्ति यानी एक्सप्लोसिव strength, और तीसरा शक्ति सहनशीलता यानी कि strength endurance. तीन प्रकार के होती हैं, जिसमें से आपका विस्फोटक शक्ति जो होता है गति और शक्ति दोनों का समन्वय होता है। तो ये गति प्रतिरोध के विरुद्ध गति होता है, प्रतिरोध के विरुद्ध गति, यहाँ पे राइट हो जाएगा प्रतिरोध के विरुद्ध गति यानी कि मूवमेंट अगेंस्ट रेसिस्टेंस आपका राइट होगा। और यह विस्फोटक शक्ति को प्लायोमेट्रिक प्रतिक्रिया विधि भी कहते हैं। इस विधि को अधिकतम शक्ति के विकास के लिए प्रयोग की जाती है। एंड इसके अंतर्गत जितने भी जंप हैं वो सभी आ जाएंगे, जितने जंपे हैं इसके अंतर्गत आ जाएंगे, जैसे कि box jump, hurdle jump, sprint start, standing broad jump, vertical jump, sergeant jump, long jump, high jump. इस सभी में शक्ति और गति दोनों का समन्वय होता है। यानी कि पेशियों की वह क्षमता जो तीव्र गति यानी उच्च चाल के समय प्रतिरोध को हटाने या उसके विरुद्ध कार्य करती है, तो क्या हो जाएगा, प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करती है, प्रतिरोध के विरुद्ध गति होती है, वो होता है आपका विस्फोटक शक्ति। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता को कहते हैं। The ability to achieve maximum speed from a steady state is called. दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन UPTGT दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ था कि स्थिर अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता को क्या कहते हैं। तो स्थिर अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता को क्या कहते हैं दोस्तों, इसको कहते हैं एक्सीलरेशन एबिलिटी। क्या कहते हैं? एक्सीलरेशन एबिलिटी यानी कि रिएक्शन, एक्सीलरेशन एबिलिटी यानी कि त्वरण योग्यता। क्या कहते हैं? एक्सीलरेशन एबिलिटी यानी कि त्वरण योग्यता कहते हैं।
यानी कि त्वरण योग्यता होता क्या है, यानी हमारा जो गति होती है, speed होती है, speed को speed जो है पांच प्रकार की होती है। रिएक्शन एबिलिटी यानी प्रतिक्रिया योग्यता, एक्सीलरेशन एबिलिटी यानी त्वरण योग्यता, मोमेंट एबिलिटी मोमेंट या speed गति की चाल, लोकोमोटर एबिलिटी प्रचलन योग्यता, speed endurance यानी चाल सहनशीलता, ये सभी speed को बढ़ाते हैं। तो इसमें जो त्वरण योग्यता एक्सेलरेशन एबिलिटी होती है कि स्थिर अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता, यानी वह क्षमता जो चाल की उच्च गति को प्राप्त करने में सहायक होती है, यानी कम समय में अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता होती है। जैसे कि आप हंड्रेड मीटर रेस स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे ही आपको बंदूक की आवाज सुनाई देगी यानी कि रिएक्शन होगा, आपके रिएक्शन एबिलिटी होगा, और तो तुरंत सुनाई देते ही आप दौड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो जो प्रथम फेज होता है यानी कि बीस से चालीस मीटर यानी साठ मीटर तक, और जिसमें से अधिकतम समय छह सेकेंड का होता है, उसमें आप अधिकतम यानी कम से कम समय में अधिकतम गति प्राप्त करते हैं, वही होता है आपका एक्सेलरेशन एबिलिटी यानी कि त्वरण योग्यता। जो प्रारंभिक दौड़ के प्रारंभिक अवस्था में ये एक्सेलरेशन एबिलिटी होता है, यानी कि इसमें जो इंटेंसिटी तीव्रता होती है नब्बे से सौ परसेंट होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियाशील शक्ति को कहा जाता है, क्रियाशील शक्ति को कहा जाता है तो एक्टिव पावर is called, यानी कि यहाँ एक्टिव भी कह सकते हैं या डायनेमिक strength बोल सकते हैं। तो डायनेमिक strength को क्या कहा जा सकता है, तो स्टैटिक strength को तो आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज बोला जाता है, आइसोमेट्रिक शक्ति, और बट डायनेमिक को बोला जाता है आइसोटोनिक। ठीक है, यहाँ पे राइट होगा आइसोटोनिक strength. क्या होगा? आइसोटोनिक strength, जिसमें तनाव बना रहता है। आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव होता है और जो पेशियों की लंबाई होती है घटती बढ़ती रहती है। आइसोटोनिक strength जो है दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। कंसेंट्रिक जैसे आप डंबल अभ्यास कर रहे हैं तो अपनी तरफ ऊपर की तरफ खींच रहे हैं तो मांसपेशियों की लंबाई घट रही है, ये हो गया कंसेंट्रिक। जब नीचे की तरफ ले जा रहे हैं तो मांसपेशियों की लंबाई घट बढ़ रही है, ये हो गया इंसेंट्रिक। तो ये दो प्रकार का होता है। एंड शक्ति को विकसित करने की तीन विधियां हैं, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक। इन तीनों के बारे में डिटेल में बताया गया है स्पोर्ट ट्रेनिंग के वीडियो में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शरीर द्वारा उच्च गति तक पहुंचने का समय है। उच्च गति जहां पे भी आ जाए वहां आपका एक्सेलरेशन एबिलिटी ही होगा। What is the time taken by the body to reach high speed, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा त्वरण योग्यता यानी कि एक्सीलरेशन एबिलिटी, ठीक है, जिसके बारे में बता चुकी हूँ, यानी शरीर द्वारा उच्च गति तक पहुंचने का समय त्वरण योग्यता होगा, यानी त्वरण योग्यता, प्रतिक्रिया योग्यता इस रूप में भी होती, गति होती है। वास्तव में गति शरीर के अंगों या पूर्ण शरीर को अधिकतम वेग में घुमाने की क्षमता होती है। इसमें इंटेंसिटी यानी कि जो तीव्रता होती है नब्बे से सौ परसेंट तक होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अधिक व्यायाम के दौरान थकान होने का मुख्य कारण है। What is the main reason for fatigue during exercise, excessive exercise, ठीक है। तो ड्यूरिंग एक्सेसिव एक्सरसाइज के समय जो फटीग है, थकान का मुख्य कारण क्या होता है, तो आप सबको पता है लैक्टिक एसिड बनना, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ लैक्टिक एसिड। यदि पेशियों को कुछ समय तक निरंतर आकुंचन किया जाए, प्रसारण किया जाए और निरंतर कार्य लिया जाए तो उनमें आकुंचन की क्षमता धीरे धीरे कम होने लगती है और अंततः लैक्टिक एसिड के अधिक मात्रा में जम जाने के कारण इसमें आकुंचन नहीं हो पाता। इसी को हम कहते हैं फटीग यानी कि थकावट, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन समन्वय का प्रकार नहीं है? Which of the following is not a type of coordination. जैसे कि समन्वयकता मैंने बताया ही है कि सात प्रकार के होते हैं, A B C D R R O, A B C D R R O सात प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे सातों प्रकार आपको याद होगा। ए से एडाप्टेशन एबिलिटी यानी अनुकूलन योग्यता, बी से बैलेंस एबिलिटी संतुलन योग्यता, सी से क्विपलिंग एबिलिटी युग्मन योग्यता, डी से डिफरेंशिएशन एबिलिटी पृथक्करण की योग्यता, आर से रिदमिक एबिलिटी तालमेल योग्यता, फिर आर से रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, फिर ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी निर्धारण योग्यता। यहाँ पे आप देख सकते हैं coupling ability, response ability and coordination ability, coordination ability, ये तीनों के तीनों समन्वय प्रकार समन्वय योग्यता के प्रकार हैं, बट शॉर्ट पीरियड मेथड यानी कम अवधि में विधि नहीं है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि सहनशीलता को निर्धारित करने वाले कारक हैं। What are the factors determining tolerance? तो endurance को डिटरमाइन करने वाले निर्धारक कौन से हैं दोस्तों? तो यहाँ पे आपके होंगे ऑक्सी अनाक्सी क्षमता यानी कि oxy and anaerobic, aerobic anaerobic capacity होगा, ठीक है। एंड ऊर्जा के स्रोत, सोर्सेज ऑफ एनर्जी, मनोवैज्ञानिक कारक, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, ये सभी के सभी फैक्टर्स होंगे आपको सहनशीलता endurance को निर्धारित करने वाले। ऑल ऑफ the above यहाँ पे राइट होगा, यानी कि सहनशीलता को निर्धारित करने वाले कारक हैं ऑक्सी अनाक्सी क्षमता, ऊर्जा के स्रोत, मनोवैज्ञानिक कारक, अवायवीय दहलीज, थकान प्रतिरोध, ईंधन का उपयोग आदि। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एच हैरिसन क्लार्क के अनुसार शारीरिक स्वास्थ्य के मूल घटक हैं, घटक यहाँ पे होगा, ठीक है। According to H Harrison Clark what are the basis component of physical health. तो उन्होंने हेल्थ रिलेटेड ये गति तो आएगा नहीं, आप अपने से समझ सकते हैं। speed जो है आपका नहीं आएगा, speed इसलिए नहीं आएगा कि motor skill related physical fitness है। तो इन्होंने स्वास्थ्य के मूल घटक किसको किसको माने हैं, तो पेशी स्थायित्व यानी कि मस्कुलर पेशी स्थायित्व यानी कि मस्कुलर ड्यूरेबिलिटी एंड पेशीय बल यानी कि मस्कुलर फोर्स एंड हृदय श्वसन स्थायित्व कार्डियो रेस्पिरेटरी एबिलिटी स्टेबिलिटी को इन्होंने स्वास्थ्य के मूल घटक माने हैं, यानी कि muscular durability, muscular force and cardio respiratory ability, यानी कि कौन राइट हो जाएगा, one three four, one three four यानी कि वन थ्री फोर यहाँ पे राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोच का निर्धारण निम्न में से किन कारकों से होता है? Which of the following factors determine elasticity. Elasticity यानी लोच का निर्धारण किन कारकों से होगा? तो यह आपका होगा strength यानी कि पावर यानी शक्ति, coordination यहाँ पे हाँ coordination एंड अस्थि बंध, coordination यानी समन्वय और संधि अस्थि बंध यानी कि आर्टिकुलर लिगामेंट आपका, इन तीनों ये तीनों निर्धारित करते हैं लोच का यानी इलास्टिसिटी का। तो यहाँ पे कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? वन ए सी यहाँ पे हो जाएगा आपका शक्ति समन्वय और प्रत्युत्तर समय, एक दो और फोर, एक दो तीन, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, समन्वयात्मक क्षमताएं मुख्यतः किन पर निर्भर करती है? On what the coordination abilities mainly depend. तो जो coordination एबिलिटी होती है वो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड होती है और ये गामक नियंत्रण है, किसका है? तो यहाँ पे ऑप्शन आराम से आप चूज कर सकते हैं, गामक नियंत्रण और केंद्रीय स्नायु तंत्र की विनियमन प्रक्रिया। तो यहाँ पे टू और थ्री आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। गामक नियंत्रण यानी कि डायनेमिक कंट्रोल एंड केंद्रीय स्नायु तंत्र की विनियमन प्रक्रिया यानी कि regulation process of the central nervous system, तो इसे निर्धारित होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटापा नियंत्रण के लिए केटोजेनिक आहार का जोर किस पर होता है? What is the emphasis of ketogenic diet for controlling obesity? तो ओबेसिटी को कंट्रोल करने के लिए केटोजेनिक डाइट में किस पर जोर दिया जाता है? तो इस पर कार्बोहाइड्रेट सीमितीकरण यानी कि कार्बोहाइड्रेट रिस्ट्रिक्शन यानी लिमिटेशन पर ध्यान दिया जाता है। यानी कि अगर मोटापा आपको घटाना है तो जो अतिरिक्त आप एक्सेसिव कार्बोहाइड्रेट अपने डाइट में ले रहे हैं उसको थोड़ा कम करना होगा। ध्यान ध्यान रखना होगा कि रोजाना सिर्फ अपनी तय कार्बोहाइड्रेट मात्रा से ज्यादा कार्बोहाइड्रेट न ले, इसी को कार्बोहाइड्रेट सीमितीकरण या लिमिटेशन या रिस्ट्रिक्शन कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न अंगों, ऊतकों इत्यादि के स्वस्थ होने की गति अलग अलग होती है, यह कहलाती है। The speed of recovery of different organs, tissues etcetera is different, this is called. तो जो विभिन्न अंगों की speed, अंग अंग होते हैं, ऊतक होते हैं, इन सभी के स्वस्थ होने की जो गति होती है अलग अलग होती है, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, स्वस्थ होने की प्रक्रिया की हेटेरोक्रोनोसिटी। क्या कहा जाता है? स्वस्थ होने की प्रक्रिया की हेटेरोक्रोनिसिटी यानी कि heterochronicity of the recovery process, यानी कि मानव शरीर छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, मिलकर ऊतक के रूप में इकट्ठे परिवर्तित होकर विभिन्न अंगों का निर्माण करते हैं। विभिन्न अंगों से शरीर का निर्माण होता है। विभिन्न अंगों के ऊतकों के स्वस्थ होने की गति भी अलग अलग होती है। इसी स्वस्थ होने की प्रक्रिया को हाइपो हाइपोक्रोनिसिटी कहलाती है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट नहीं होगा आपका, यहाँ पे राइट होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। यहाँ पे स्वस्थ होने की प्रक्रिया का हाइपोक्रोनिसिटी क्या होगा? हाइपोक्रोनिसिटी। इसी को स्वस्थ होने की प्रक्रिया को हाइपोक्रोनिसिटी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे सॉरी गलत उत्तर बताने के लिए, स्वस्थ होने की प्रक्रिया की हाइपोक्रोनिसिटी होता है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्न में से कौन सी प्रकारों को मापने के लिए ऑर्गन मोटर फिटनेस टेस्ट की स्थापना की गई थी? The organ motor fitness test was established to measure which of the following functions. तो दोस्तों जो ऑर्गन मोटर फिटनेस टेस्ट है यह उन्नीस सौ बासठ में आर्गन स्कूल में बनाया गया था। यह जो टेस्ट है विद्यालय के छात्रों के कक्षा स्तर के आधार पर वर्गीकृत किया गया था। तो यहाँ पे आपको राइट आंसर चूज करना है। तो कौन सी प्रकारों को मापने के लिए आर्गन मोटर फिटनेस टेस्ट की स्थापना की गई थी? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, एक, दो और चार। क्या होगा? एक, दो और चार, यानी कि ग्रेड स्तर के अनुसार शारीरिक स्वास्थ्य की स्थिति के निर्धारण हेतु, यानी कि to determine the physical fitness status according to the grade level and मानक से नीचे वाले स्तरों की पहचान करने हेतु ताकि स्वास्थ्य में सुधार कार्यक्रम प्रारंभ किया जा सके। The identified level below standard so that health improvement programs can be invited. And यहाँ पे होगा युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए, the encourage the youth. तो इन तीनों के लिए किया गया था, जैसे कि आर्गन मोटर फिटनेस टेस्ट पुरुष छात्रों के लिए एंड महिला छात्रों के लिए दोनों के लिए बनाया गया था। पुरुष छात्रों के लिए अपर एलिमेंट्री स्कूल लेवल के लिए standing broad jump, floor pushup and knee touch situp, and junior and senior high school level के लिए pullups, jumps and rate and एक सौ साठ yard potato race, and महिलाओं के लिए hanging in arm flexion and standing broad jump and crossed arm curl बनाया गया था, यानी कि विद्यालयों के कक्षा स्तर के आधार पर बनाया गया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एम आई की गणना करने के लिए निम्न में से कौन से मापदंडों की आवश्यकता होती है? बी एम आई यानी बॉडी मास इंडेक्स, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? बॉडी मास इंडेक्स, यानी कि which of the following parameters are required to calculate B M I. तो बी एम आई को कैलकुलेट करने के लिए कौन सा सूत्र का प्रयोग किया जाता है, कौन सा पैरामीटर अपनाया जाता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको मापने का सूत्र होता है बॉडी वेट इन केजी, ठीक है, बॉडी वेट इन केजी, ठीक है, upon height in metre square, height in metre square, जो हाइट इन मीटर स्क्वायर, ठीक है, हाइट जो metre square, weight in K G upon height in metre square, यानी कि वेट जो है किलोग्राम में होगा, यहाँ पे कौन हो जाएगा weight in K G, weight in kilograms and height in metre square, यानी कि हाइट जो होगा इन मीटर्स में होगा, तो क्या हो जाएगा टू ए थ्री यहाँ पे राइट हो जाएगा, two A three option number D यहाँ पे राइट होगा, टू ए थ्री यहाँ पे राइट होगा। बी एम आई को गणना करने का सूत्र होता है weight in K G upon Height in metre square. B M I होता क्या है? बॉडी मास इंडेक्स, यानी किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात कितना है, यानी कि लंबाई के अनुसार उसका वजन ठीक है कि नहीं, उसी से गणना किया जाता है कि ये मोटापाग्रस्त व्यक्ति है कि गुड है कि आप ये कमजोर स्थिति में है। तो बी एम आई कैलकुलेशन के लिए डब्ल्यू एच ओ ने कुछ मापन स्केल दिए हैं, स्टैंडर्ड दिए हैं कि जैसे कि आपका सोलह से अठारह दशमलव पाँच या नौ के अठारह से नौ भी कम है तो आप अंडर वेट में आएंगे, यानी कि आपको digestive problems, weakness, stress, anxiety, muscular breakdowns आदि प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। बट आपका उन्नीस से बाईस दशमलव नौ तक आपका है तो उन्नीस से बाईस दशमलव नौ नॉर्मल होगा, ऑल गुड होगा। अब तेईस से चौबीस दशमलव नौ के यानी कि तीस से अपर है आपका तो आप ओबेसिटी यानी मोटापे के रेंज में आ जाएंगे। उसमें आपके बहुत सारे प्रॉब्लम्स होंगे, diabetes, hypertension, coronary disease and arthritis, fatty liver, fatigue, blood circulation problem, digestive problem, इस सभी प्रॉब्लम्स होंगे। जो सबसे बेस्ट बी एम आई है वर्ल्ड का वो बाईस वर्ल्ड का सबसे बेस्ट बी एम आई अर्थात बाईस दशमलव एक से ज़्यादा बी एम आई नहीं होना चाहिए। और ये सभी चीज़ें रोजाना एक्सरसाइज से ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों आज के सेशन में इक्कीस क्वेश्चन थे physical fitness and health education से रिलेटेड क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड इसी तरह आप डेली बेसिस से प्रैक्टिस करते रहिए और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।